जय हिंद। Study basera के यूट्यूब फैमिली की तरफ से स्वर कोकिला भारत रत्न Lata mangeshkar जी को अश्रुपूर्ण श्रद्धांजलि देते हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का चलिए हम लोग शुभारंभ करते हैं। आज के इस सेशन का पहला प्रश्न है, ये मेरे वतन के लोगों गीत में किस युद्ध को याद किया गया है? या फिर क्या क्वेश्चन यह भी हो सकता है कि इस गीत में यह गीत किस युद्ध युद्ध की याद में लिखा गया था या गाया गया था। तो इसका ऑप्शन है, ऑप्शन ए भारत पाकिस्तान युद्ध 1965, ऑप्शन बी भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ, ऑप्शन सी द्वितीय विश्व युद्ध जिसका कि ड्यूरेशन था उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच, और ऑप्शन डी है भारत पाकिस्तान युद्ध 1971। तो यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत चीन उन्नीस सौ बासठ। भारत चीन युद्ध जो हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, इसकी ही याद में इसका जो गायक सॉरी लेखक थे कवि प्रदीप, कवि प्रदीप ने इस गाने को लिखा था, ये मेरे वतन के लोगों लोगों और इसको गाय गाई थी Lata mangeshkar जी ने, और इसको गाया था Lata mangeshkar जी ने दिल्ली के नेशनल असेंबली हॉल में 27 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को गाई थी। और उनके गाने जो गाए थे हॉल में, तो उसमें भारत के राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन और प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू भी वहाँ मौजूद थे। और ऐसा कहा जाता है, सुनने भी आया है कि इस गाने को सुनकर प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की आंखों में आंसू आ गया था। तो इस प्रश्न का आंसर है हम लोग का ऑप्शन बी भारत पाकिस्तान सॉरी भारत चीन युद्ध, भारत चीन युद्ध, भारत चीन युद्ध, ऑप्शन बी भारत चीन युद्ध की याद में इस गाने को लिखा गया था। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lata mangeshkar के बचपन का नाम क्या था? ऑप्शन है option A Hema Mangeshkar, option B Maya Mangeshkar, option C Saraswati Mangeshkar, option D Parvati Mangeshkar. तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A Hema Mangeshkar. Hema Mangeshkar Lata mangeshkar के बचपन का नाम था लता हेमा मंगेशकर। तो यह आंसर हो जाएगा Lata mangeshkar के बचपन का नाम हेमा मंगेशकर था। तो हेमा मंगेशकर की Lata mangeshkar क्यों बनी? तो उनके पिता जिनका नाम था पंडित दीनानाथ मंगेशकर, पंडित दीनानाथ मंगेशकर उनके पिता का नाम था। तो इन्होंने, उनके पिता ने एक नाटक का शास्त्रीय गायक थे जो कि पंडित दीनानाथ मंगेशकर शास्त्रीय गायक थे। तो ये एक नाटक क्या करते थे मुंबई में ही, और ये शास्त्रीय गायक थे और नाटक में गायक गान, गान गाने का काम किया करते थे। तो उनके एक नाटक में एक महिला किरदार लतिका, जिसका नाम था लतिका, तो लतिका के नाम से किरदार से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने हेमा का नाम बदलकर लता मंगेशकर कर दिया था। ये पूरी कहानी है। यहाँ सारा कुछ डिटेल लता मंगेशकर के बारे में दिया हुआ सारा कुछ कि उनका जन्म कब हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई, किस उम्र में हुई है और ये कहाँ जन्म हुआ था इनका। ये पांच भाई बहन थे और आशा भोसले जो हम लोग देखते हैं प्रसिद्ध गायिका हैं, ये भी उनकी अपनी बहन है, उनका एकमात्र भाई हृदयनाथ मंगेशकर हैं। ये सारा कुछ डिटेल यहाँ दिया हुआ है। चलिए अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है लता मंगेशकर, लता मंगेशकर के आवास गृह का नाम क्या है? लता मंगेशकर मुंबई में जिस फ्लैट में रहती थी, जहाँ रहती थी, जिस घर में, उसका नाम क्या है? तो ऑप्शन है option A Bihar Kunj, option B Kunj Vihar, option C Prabhu Kunj, option D Swar Kunj. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रभु कुंज। प्रभु कुंज जहाँ रहती थी उसका नाम है प्रभु कुंज। ये ऑप्शन देख लेना, ये सही जवाब अपना ऑप्शन सी बन जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल है, लता मंगेशकर ने किस नाम से फिल्म निर्माण का काम भी किया था? ऑप्शन है option A Anand Ghan, option B Anand Math, option C Anand Vihar, option C Anand Mangeshkar. तो इसका आंसर हो जाएगा option, option A Anand Ghan. Lata Mangeshkar ने आनंद घन के नाम से फिल्म निर्माण का भी काम किया था। ये आप लोगों को जानकर ताज्जुब हो जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन केबीसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे जो हम लोग सेशन पढ़ रहे हैं केबीसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। और आप लोग को यह भी ध्यान में रखना है कि लता मंगेशकर हमेशा हमेशा नंगे पांव ही गाना गाया करती थी। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन कुछ अलग तरह से भी हो सकता है कि लता मंगेशकर ने किस बैनर के तले फिल्म निर्माण का काम किया था, इसका भी आंसर हो जाएगा आनंद घन ही। ये क्वेश्चन दो तरह से भी हो सकता है, किस बैनर तले, किस नाम के बैनर तले लता मंगेशकर ने फिल्म निर्माण और संगीत निर्देशन का काम किया था, तो इसका भी आंसर हो जाएगा आनंद घन। ये किसी तरह से भी होगा, क्वेश्चन बनता है तो आप लोग इसको कर सकते हैं, इसलिए मैंने इस तरह का क्वेश्चन को सेटअप किया है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लता मंगेशकर की पहली फिल्म अभिनेत्री के रूप में कौन सी है? ऑप्शन है option A Pahili Mangala Gaur, option B Kiti Hasal, option C Badi Maa, option D Mahal. तो इसका आंसर हो जाएगा option A, option A Pahili Mangala Gaur Lata Mangeshkar की पहली फिल्म है जिसने, जिसमें उन्होंने अभिनेत्री के रूप में यानी कि रोल किया था, रोल प्ले किया था, उसमें एक्टिंग की थी फिल्म में। यह है पाहिली मंगला गौर।
पहली मंगलागौर एक मराठी फिल्म थी और यह 1942 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में लता मंगेशकर जी ने स्नेह प्रभा प्रधान, स्नेह प्रभा प्रधान जो कि उस फिल्म की अभिनेत्री थी, उसकी छोटी बहन की भूमिका इन्होंने अदा की थी। यह फिल्म 1942 में रिलीज हुई थी। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नाटक की महिला किरदार लतिका से प्रभावित होकर लता मंगेशकर का नाम लता रखा गया था? तो ऑप्शन है आप लोगों के सामने, option A Mangeshi, option B Bhavbandhan, sorry option B Bhavbandhan, option C Gajbhau, option D Badi Maa. तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भवबंधन एक नाटक था, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन बी भवबंधन जो नाटक था, इसकी जो महिला किरदार थी लतिका, इस इनकी किरदार से प्रभावित होकर इनके पिता, इनके पिता ने इनका नाम हेमा से लता रख दिया था। इनके पिता का नाम, जैसा कि पहले के क्वेश्चन में हमने देखा है, इनके पिता का नाम पंडित दीनानाथ मंगेशकर था, जो कि एक शास्त्रीय गायक थे। और इस नाटक को देखकर, नाटक के महिला किरदार से प्रभावित होकर इन्होंने लता मंगेशकर का, जो कि बचपन का नाम उनका हेमा था, हेमा मंगेशकर का मंगेशकर था, उनका नाम बदलकर लता मंगेशकर कर दिया था। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, लता मंगेशकर को भारत रत्न सम्मान कब मिला था? ये भारत का सर्वोच्च सम्मान है, तो इसके पुरस्कार लता मंगेशकर जी को कब मिला था? ऑप्शन है 2000 ईस्वी, ऑप्शन बी 2002 ईस्वी, ऑप्शन सी 2001 ईस्वी, ऑप्शन डी 1999 ईस्वी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हो जाएगा, हो जाएगा इसका आंसर। 2001 ईस्वी में लता मंगेशकर जी को भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न पुरस्कार मिला था। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, आएगा आने वाला गाना किस फिल्म का है? आएगा आने वाला ये गाना है तो ये किस फिल्म का है? ऑप्शन है option A Mahal, option B Amar, option C Jeevan Yatra, option D वह कौन थी। तो इसका आंसर हो जाएगा option A Mahal. Mahal film का ये गाना है जो कि बहुत ही हिट, हिट गाना है इस फिल्म का, और इसी फिल्म से, इसी गाने से लता मंगेशकर की पहचान, लता मंगेशकर जी की पहचान बनी थी पूरी दुनिया में। और इस, इस फिल्म की मुख्य अभिनेत्री थी मधुबाला, और यह फिल्म रिलीज हुई थी 1949 में, 1949 में रिलीज हुई थी। 1949 के बाद लता मंगेशकर जी का विकास, तरक्की होना शुरू हो गया था और इनकी पहचान बननी, अच्छी पहचान बननी शुरू हो गई थी। और इस फिल्म की अभिनेत्री थी, मुख्य अभिनेत्री थी मधुबाला जी। दोनों के लिए ये बहुत ही शुभ साबित हुआ था यह, यह फिल्म।
सॉरी मधुबाला। ये है फिल्म का नाम है महल, जो कि 1949 में रिलीज हुई थी। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, Lata Mangeshkar ki Mata का नाम क्या था? सीधा सा प्रश्न है, लता मंगेशकर जी की माता का नाम क्या था? तो लता मंगेशकर जी की माता का नाम था ऑप्शन बी है answer option B Sevanti Mangeshkar. Sevanti Mangeshkar Lata Mangeshkar ji की माता का नाम था। और लता मंगेशकर के पिता जो पहली शादी किए थे नर्मदा बेन, इनकी मृत्यु हो गई, उनका कोई पुत्र या उनको उनका, उनका कोई बच्चा नहीं था नर्मदा बेन का। उनकी बहन थी लता सेवंती मंगेशकर, इनसे इन्होंने शादी की थी। और चलिए आपको देखते हैं next question, question number ten. Question number ten है, लता मंगेशकर जी के भाई का नाम क्या था? लता मंगेशकर जी के भाई का नाम क्या था? तो आप लोग सभी जानते हैं जैसा कि लता मंगेशकर की चार बहन और वो एक भाई थे, इकलौता भाई इनका था। तो इनके इकलौते भाई का नाम क्या है? तो इनके इकलौते भाई का नाम है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी है हृदयनाथ मंगेशकर। हृदयनाथ मंगेशकर ये इनके इकलौते भाई हैं और ये भी एक गायक ही हैं, ये भी एक गायक हैं। और लता मंगेशकर जी को हम लोग किस किस नाम से जानते हैं, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो सबसे प्रसिद्ध है लता मंगेशकर जी। लता मंगेशकर जी प्रसिद्ध है लता दीदी, लता दीदी के नाम से बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। और हम लोग इन्हें कहते हैं स्वर कोकिला या भारत की कोकिला, स्वर सामग्री या सरस्वती का अवतार भी इन्हें बहुत कोई मानते हैं। आशा करता हूं आप लोगों की ये वीडियो पसंद आया होगा। लता मंगेशकर जी से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे, ये क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ कनेक्ट करने की कोशिश की है। अच्छा, और एक छूट क्वेश्चन छूट रहा है, लता मंगेशकर जी का जो अंतिम रिलीज गाना था वो भी देशभक्ति वाला गाना था, भारत के सैनिकों को समर्पित था, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, ये गाना इन्होंने रिकॉर्ड किया था। इनका अंतिम गाना कंपोज किया हुआ था और इन इस गाने को कंपोज किया था, म्यूजिक दी थी मयूरेश पई ने, मयू-, मयूरेश पई ने इस गाने को कंपोज किया था। यह गाना रिलीज हुआ था तीस मार्च, तीस मार्च दो हज़ार उन्नीस, तीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को यह गाना रिलीज हुआ था, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, यह इनका आखिरी गाना था। आज चलिए मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।